Pal Pal news के न्यूज रूम से मैं हूं आपके साथ नदीम अकरम। केंद्र की मोदी सरकार देश को विश्वगुरु बनाने का सपना देख रही है। विश्वगुरु कैसे बनाएगी इसके बारे में किसी के पास कोई जानकारी नहीं है, पर विश्वगुरु भारत जरूर बनेगा, इसकी तस्वीरें और इसका मीडिया में प्रचार प्रसार तेजी से किया जाता है। और जब ये मीडिया विश्वगुरु बनने का सपना आम जनता को दिखा रहा है तो ऐसे मुद्दे से भटका दिया गया है जिसके बारे में बात करना जरूरी है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में एक ऐसी सुनवाई हुई है जिसे केंद्र की मोदी सरकार पूरी तरीके से बेनकाब भी हुई है और यह दर्शाती है कि आखिरकार किस तरीके से मनमाना रवैया अपना करके देश के तमाम जो मुद्दे हैं उसे ठंडे बस्ते में डाल दिया गया है। और अगर किसी चीज पर बहस होनी है तो तुरंत कार्रवाई होगी कि साहब हमारे पत्रकार को उठा लिया तो तुरंत रातों रात जज साहब भी बैठ जाएंगे और सुप्रीम कोर्ट भी फैसला सुना देगी। जिस तरीके से सरकारी मिशनरी का इस्तेमाल केंद्र की मोदी सरकार विश्वगुरु बनाने के लिए कर रही है, उसकी पोल सुप्रीम कोर्ट में पूरी तरीके से खुल गई है, क्योंकि जो विश्वगुरु बनाने की बात कर रहे हैं, देश के लाखों मजदूर ऐसे हैं जो अपनी भूख को मारने के लिए पानी पीकर गुजारा करते हैं और पेट पर कपड़ा बांध करके गुजारा कर रहे हैं। चौंकिए मत, ये तस्वीरें और जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट इस पर आया है ये गोदी मीडिया बताने वाला नहीं है। और ये देश के वो मुद्दे हैं जिस पर बहस होना लाजमी है। और जब बहस करने के लिए तमाम लोग केंद्र सरकार को घेरने की कोशिश करेंगे तो उसे तमाम तरीके से डराने की कोशिश की जाएगी। और इस मनमाने रवैये को लेकर के सुप्रीम कोर्ट के जज मोदी हुकूमत पर बुरी तरीके से भड़के हैं। किस तरीके से इस पर जजमेंट दिया है, एक बार इस पूरी रिपोर्ट पर नजर डालते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने देश में प्रवासी मजदूरों की खराब हालत और भूख से होने वाली मौत पर चिंता जाहिर की है। इस पर जस्टिस एम आर शाह और जस्टिस बीवी नागरत्ना की पीठ ने कहा कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम लागू होने के बावजूद भूख से मरना चिंता की बात है। अभी भी लोग पेट पर कपड़ा बांधकर पानी पीकर भूख मिटाने को मजबूर हैं। कोर्ट ने कहा कि देश के सभी मजदूरों को राशन कार्ड देना चाहिए ताकि वे कम पैसे पर या फ्री राशन पा सकें। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने कोरोना काल में प्रवासी मजदूरों की खराब हालत के मुद्दे पर खुद संज्ञान लिया। कोर्ट में पेश न्याय मित्र ने कहा कि अभी भी प्रवासी मजदूरों की भूख से मौत के मामले लगातार हम लोगों के सामने आ रहे हैं। मजदूरी न मिलने पर गांव में लोग पेट पर कपड़ा बांधकर पानी पीकर भूख मारते हैं। इस पर जस्टिस शाह ने कहा, हमने पहले ही कहा है कोई नागरिक भूख से न मरे। सरकारी दावों के बावजूद लोग भूख से मर रहे हैं। वहीं एडिशनल सॉलिसिटर जनरल ने ऐश्वर्या भाटी ने कहा कि केंद्र और राज्य सरकारें हर संभव मदद कर रही हैं। जस्टिस शाह ने आगे कहा कि अगर किसी कारण से जरूरतमंद लोग सरकार के पास नहीं पहुंच पा रहे हैं तो सरकार को उनके पास खुद चलकर जाना चाहिए। ये वैसे होगा कि प्यासा कुएं के पास नहीं पहुंचे तो कुएं प्यासे के प्या-, पास जाना चाहिए। सरकार इस विचार को हकीकत में बदलने का प्रयास करे। कोर्ट ने कहा कि प्रवासी मजदूरों को भोजन और राशन कार्ड देने पर केंद्र सरकार सुझाव दे। भाटी ने मजदूरों से पंजीकरण के प्रयासों की जानकारी दी तो जस्टिस शाह ने कहा कि देश में बड़ी संख्या में प्रवासी मजदूर बिना राशन कार्ड के रह रहे हैं। कोर्ट ने कहा कि देश के किसान और मजदूर सबसे महत्वपूर्ण हैं। किसान अन्नदाता और मजदूर देश के निर्माण में भूमिका निभाते हैं, उन्हें नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। दोनों मदद के पात्र हैं। कुछ राज्य इस मामले में पिछड़ रहे हैं, कुछ राज्य आधा लक्ष्य भी नहीं पा, पा रहे हैं। इसे सुधारना होगा। आपको बता दें कि सरकार ने गुरुवार को संसद को बताया है कि सुप्रीम कोर्ट में बहत्तर हजार और विभिन्न हाई कोर्ट में उनसठ लाख मामले लंबित हैं। विधि एवं न्याय मंत्री किरण रिजिजू ने एक सवाल के लिखित जवाब में राज्यसभा को यह जानकारी दी। उन्होंने उच्चतम न्यायालय की वेबसाइट और राष्ट्रीय न्यायिक डाटा ग्रिड के आंकड़ों को हवाला देते हुए कहा कि 1 जुलाई 2022 की स्थिति के अनुसार उच्चतम न्यायालय में बहत्तर हजार बासठ मामले लंबित हैं। रिजिजू ने बताया कि 15 जुलाई 2022 की स्थिति के अनुसार विभिन्न उच्च न्यायालयों में उनसठ लाख पैंतालीस हजार सात सौ नौ मामले लंबित हैं। उन्होंने कहा कि देश की विभिन्न जिला एवं अधिसीनता अदालतों में 15 जुलाई 2022 तक के आंकड़ों के अनुसार 4 करोड़ 19 लाख मामले लंबित हैं। उन्होंने कहा कि न्यायालयों में लंबित मामलों का निपटाना न्यायपालिका के अधिकार क्षेत्र में आता है और संबंधित न्यायालयों द्वारा विभिन्न प्रकार के मामलों के निपटान के लिए कोई समय सीमा निर्धारित नहीं की गई है। मंत्री ने कहा कि अदालतों में मामलों के निपटारे में सरकार की कोई भूमिका नहीं होती है और मामलों का समय पर निपटना कई कारकों पर निर्भर करता है। तो ये विश्व गुरु जो बनाने का सपना देख रहे हैं, उनकी सुप्रीम कोर्ट में पोल खोलती हकीकत जनता के सामने आना जरूरी है। जो विश्व गुरु मेक इन इंडिया और तमाम दावे करते हुए मीडिया में नजर आते हैं, पर असल में उनके दावे कितने खोखले हैं वो इस रिपोर्ट से लोगों के सामने आ जाता है। जहां हमारे देश में आज भी कई लाख लोग अपनी भूख को मारने के लिए पेट पर कपड़ा बांधकर पानी पीकर गुजारा कर रहे हैं, तो वहीं हमारे देश में जहां न्यायपालिका इतनी बड़ी है, वहां बहत्तर हजार तक मामले लंबित हैं और निचली अदालतों में चार करोड़ का आंकड़ा छूती हुई ये तमाम रिपोर्ट सामने आती है कि इतने केस लंबित हैं। तो सोचिए कि जो झूठे दावे, झूठे जुमलों के सहारे लोगों को या जनता को बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं, उसकी तस्वीरें लोगों के सामने लगातार आ रही हैं। और जब लोगों के सामने उसकी तस्वीरें सामने आ रही हैं तो सुप्रीम कोर्ट में यह मामला भी पहुंच रहा है और सुप्रीम कोर्ट के जजों द्वारा बुरी तरीके से फटकार केंद्र की मोदी सरकार और राज्य सरकारों को लगाई जा रही है कि आखिरकार जो दावे किए थे, जो वादे किए थे, वो कब पूरे होंगे। अगर कोई भूखा चलकर आपके पास नहीं आ सकता तो आपको उनके पास पहुंचने में क्या दिक्कत है। ये तमाम तस्वीरें बहुत कुछ बयां करती है जो केंद्र सरकार को सुप्रीम कोर्ट से फटकार लगी है। और सुप्रीम कोर्ट से जुड़ी हर एक अपडेट आप लोगों के साथ यूं ही साझा करता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।